हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel career point Nawada में। आज मैं आप सबों के लिए इतिहास का सातवां चैप्टर लेकर आया हूं। इससे पहले के सभी छह चैप्टरों का ऑब्जेक्टिव अपलोड किया गया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस चैप्टर में जितने भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं सबको मैंने शामिल किया है और मैं आशा करता हूं कि जो अगर आप देख लेंगे तो आप लोगों का एग्जाम बहुत ही अच्छा होगा। तो आप लोग देखिए, जो फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दें ताकि उन्हें भी मदद मिल जाए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह क्लास। पहला जो क्वेश्चन है वो है विश्वव्यापी आर्थिक संकट किस वर्ष हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में विश्वव्यापी आर्थिक संकट हुआ था। ठीक है ना, विश्वव्यापी आर्थिक संकट किस वर्ष हुआ? तो विश्वव्यापी आर्थिक संकट उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। ठीक है, चलिए देखते हैं दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संघ, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ उन्नीस में। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। तीसरा प्रश्न है भूमंडलीकरण की शुरुआत किससे, किस दशक में हुई? भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुई? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ नब्बे के दशक में। भूमंडलीकरण की शुरुआत उन्नीस सौ नब्बे के दशक में हुआ। ठीक है, चौथा प्रश्न है प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं आप लोगों को जितने भी वीवीआई होते हैं उसको मैं टिक करवा रहा हूँ। वैसे तो सभी के सभी ऑब्जेक्टिव इंपॉर्टेंट हैं, फिर भी उन सब में जो अति महत्वपूर्ण है उसको मैं आप लोगों को बता देता हूँ, थोड़ा ध्यान रखिएगा। ठीक है, प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रेशम मार्ग, चार का बी। पांचवा प्रश्न है आर्थिक संकट या मंदी के कारण यूरोप में कौन सी नई शासन प्रणाली का उदय हुआ? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा फांसीवाद नाजीवादी शासन। फांसीवादी नाजीवादी शासन। आर्थिक संकट के कारण यूरोप में कौन सी नई शासन प्रणाली का उदय हुआ? तो इसका सही उत्तर होगा फांसीवादी नाजीवादी शासन। ठीक है, चलिए अब देखते हैं छठा प्रश्न। छठा प्रश्न है आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में होने वाली सबसे बड़ी क्रांति कौन सी थी? आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में होने वाली सबसे बड़ी क्रांति कौन सी थी? तो औद्योगिक क्रांति जो था वो आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में सबसे बड़ी क्रांति था। ठीक है, छह का हो जाएगा बी। सातवां प्रश्न है गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पश्चिमी क्षेत्र। गिरमिटिया मजदूर बिहार के पश्चिमी क्षेत्र से भेजे जाते थे। गिरमिटिया मजदूर बिहार के पश्चिमी क्षेत्र से भेजे जाते थे, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न है, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन किस वर्ष हुआ? ब्रेटन वुड्स सम्मेलन किस वर्ष हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1944 ईस्वी में। ब्रेटन वुड्स सम्मेलन 1944 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। नौवां प्रश्न है, गिरमिटिया मजदूर किसे कहा जाता है? गिरमिटिया मजदूर किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुबंधित मजदूर को। अनुबंधित मजदूर को गिरमिटिया मजदूर कहा जाता है, ठीक है। नौ का ए हो जाएगा। दसवां प्रश्न है, पहले विश्व बाजार के रूप में कौन सा शहर उभर कर आया? पहले विश्व व्यापार के रूप में कौन सा शहर उभर कर आया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अलेक्जेंड्रिया। अलेक्जेंड्रिया शहर जो है वो पहले विश्व बाजार के रूप में उभर कर आया, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं बोर्ड एग्जाम 2022 के दृष्टिकोण से सबको अपने चैनल से अपलोड कर रहा हूं। आप लोग इस चैनल के साथ बने रहें और एक एक वीडियो को देखें ताकि आप लोगों का बोर्ड में अच्छा एग्जाम आए। यदि आपको किसी स्पेशल टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो आप हमें ज़रूर बताइए, मैं उस टॉपिक पर आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ से आपको हर सब्जेक्ट का पूरी तैयारी करवाई जाएगी। बस आप लोग बताइए आपको किस टॉपिक पर किस सब्जेक्ट का वीडियो चाहिए, मैं आप लोगों के लिए रेडी हूँ, ठीक है। द्वितीय महायुद्ध के बाद यूरोप में कौन सी संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए हुआ? तो इसका राइट आंसर होगा यूरोपीय संघ, ठीक है ना। यूरोपीय संघ का उदय हुआ था आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए, कब? द्वितीय महायुद्ध के बाद, ठीक है। चलिए अब देखते हैं बारहवां प्रश्न। बारहवां प्रश्न है, विश्व बाजार का विस्तार, विश्व बाजार का विस्तार आधुनिक काल में किस समय से आरंभ हुआ? विश्व बाजार का विस्तार आधुनिक काल में किस समय से आरंभ हुआ? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 18वीं शताब्दी। विश्व बाजार का विस्तार आधुनिक काल में 18वीं सदी से प्रारंभ हुआ, ठीक है। तेरहवां प्रश्न है, सिकंदर कहाँ का निवासी था? तो यूनान का। सिकंदर कहाँ का निवासी था? यूनान का, ठीक है। चौदहवां प्रश्न है, रेशम मार्ग कहाँ से आरंभ होता था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चीन से। रेशम मार्ग कहाँ से आरंभ होता था? तो चीन से, ठीक है। पंद्रहवां प्रश्न है, आर्थिक महामंदी से कौन कौन देश सबसे कम प्रभावित हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जर्मनी। आर्थिक महामंदी से सबसे आ, कम कौन सा देश प्रभावित हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जर्मनी, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। सोलहवां प्रश्न है, इंग्लैंड कपास का आयात मुख्य रूप से कहाँ से करता था? इंग्लैंड कपास का आयात मुख्य रूप से कहाँ से करता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत से। इंग्लैंड कपास का आयात मुख्य रूप से कहाँ से करता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत से, ठीक है ना। चलिए अब देखते हैं सत्रहवां प्रश्न, वृहत उत्पादन व्यवस्था किस देश में आरंभ की गई? वृहत उत्पादन व्यवस्था किस देश में आरंभ की गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका में। वृहत उत्पादन व्यवस्था किस देश में आरंभ की गई? तो अमेरिका में, इसका राइट आंसर हो जाएगा।
पंद्रहवा प्रश्न जो था, आर्थिक महामंदी से कौन देश सबसे कम प्रभावित, तो इसका सही उत्तर होगा फ्रांस, जर्मनी नहीं होगा, इसका राइट आंसर होगा फ्रांस, ठीक है ना। आर्थिक महामंदी से कौन देश सबसे कम प्रभावित हुआ, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रांस, ठीक है। मैं पहले जर्मनी बता दिया था, सही नहीं होगा, फ्रांस होगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। सत्रहवां प्रश्न है, वृहत उत्पादन व्यवस्था किस देश में आरंभ की गई? वृहत उत्पादन व्यवस्था किस देश में आरंभ की गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका। वृहत उत्पादन व्यवस्था किस देश में आरंभ की गई? तो अमेरिका में। अठारहवां प्रश्न, आलू अकाल किस देश में हुआ था? आलू अकाल किस देश में हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयरलैंड। आलू अकाल किस देश में हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयरलैंड, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं उन्नीसवें प्रश्न की तरफ। उन्नीसवां प्रश्न, होसे मेला का आयोजन कहाँ किया जाता था? होसे मेला का आयोजन कहाँ किया जाता था? तो इसका सही उत्तर होगा त्रिनिदाद। त्रिनिदाद में होसे मेला का आयोजन किया जाता था। बीसवां प्रश्न है, कौन लॉ किस देश में पारित किया गया था? कौन लॉ किस देश में पारित किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रिटेन में। कौन लॉ किस देश में पारित किया गया था? तो ब्रिटेन में, ठीक है ना। चलिए इक्कीसवां प्रश्न है, नूडल्स किस मूल का था? नूडल्स किस मूल का था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चीनी मूल का, ठीक है। चलिए बाईसवां प्रश्न है, यूरोपीय इकोनॉमिक कम्युनिटी ईईसी की स्थापना किस वर्ष हुई? यूरोपीय इकोनॉमिक कम्युनिटी ईईसी की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में, ठीक है। तेईसवां प्रश्न है, ब्रिटिश सरकार ने गिरमिटिया श्रमिकों की व्यवस्था किस वर्ष समाप्त की? ब्रिटिश सरकार ने गिरमिटिया श्रमिकों की व्यवस्था किस वर्ष समाप्त की? तो इसका राइट आंसर होगा 1921 ईस्वी में। ब्रिटिश सरकार ने गिरमिटिया श्रमिकों की व्यवस्था किस वर्ष समाप्त की? तो 1921 ईस्वी में। चौबीसवां प्रश्न है, ओटो ओटावा ओटावा सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? इसका राइट आंसर उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में। ओटावा सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो 1932 ईस्वी में। पच्चीसवां प्रश्न, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई? तो उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में, ठीक है। अगला प्रश्न है, जी एट, जी आठ की स्थापना कब हुई? तो 1975 ईस्वी में जी आठ की स्थापना हुई। जी आठ की स्थापना कब हुई? तो 1975 ईस्वी में। चलिए देखते हैं सत्ताईसवां प्रश्न। सत्ताईसवां प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र मौद्रिक एवं चित्तीय सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में संयुक्त राष्ट्र मौद्रिक एवं चित्तीय, सॉरी हाँ, संयुक्त राष्ट्र मौद्रिक एवं चित्तीय सम्मेलन किस वर्ष हुआ? तो उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में।
अट्ठाईसवां प्रश्न है, यूरोपीय राष्ट्रों ने अफ्रीका का आपसी बंटवारा किस वर्ष किया? यूरोपीय राष्ट्रों ने अफ्रीका का आपसी बंटवारा किस वर्ष किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ पचासी ईस्वी में। यूरोपीय राष्ट्रों ने अफ्रीका का आपसी बंटवारा किस वर्ष किया? तो उत्तर हो जाएगा अठारह सौ पचासी ईस्वी में। उनतीसवां प्रश्न है, कच्ची कपास का निर्यात अठारह सौ बहत्तर के बीच पाँच प्रतिशत से घटकर कितना प्रतिशत हो गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा पैंतीस परसेंट, ठीक है ना। चलिए तीसवां प्रश्न है, अंतरराष्ट्रीय आर्थिक विनिमय का प्रवाह किस प्रकार के प्रवाह पर आधारित नहीं है? अंतरराष्ट्रीय आर्थिक विनिमय का प्रवाह किस प्रकार के प्रवाह पर आधारित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उद्योग। अंतरराष्ट्रीय आर्थिक विनिमय का प्रवाह किस प्रकार के प्रवाह पर आधारित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उद्योग। इकतीसवां प्रश्न है, प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद किसके द्वारा यूरोप की अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया गया? प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद किसके द्वारा यूरोप की अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका। प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद किसके द्वारा यूरोप की अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका। बत्तीसवां प्रश्न है, भूमंडलीकरण शब्द का इजाद किसने किया? भूमंडलीकरण शब्द का इजाद किसने किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जॉन विलियमसन ने। भूमंडलीकरण शब्द का इजाद किसने किया? तो राइट आंसर होगा जॉन विलियमसन ने। तैंतीसवां प्रश्न है, बाजार का स्वरूप विश्वव्यापी किस क्रांति के बाद हुआ? बाजार का स्वरूप विश्वव्यापी किस क्रांति के बाद हुआ? तो औद्योगिक क्रांति के बाद, ठीक है। तैंतीस चौंतीसवां प्रश्न है, भारत के किस प्रदेश से अधिकांश गिरमिटिया श्रमिक बाहर ले जाए गए? भारत के किस प्रदेश से अधिकांश गिरमिटिया श्रमिक बाहर ले जाए गए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। पैंतीसवां प्रश्न है, पास्ता सिसली में किनके द्वारा ले जाया गया? पास्ता सिसली में किनके द्वारा ले जाया गया? तो अरबों के द्वारा, ठीक है। छत्तीसवां प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी अफीम किस देश में भेजती थी? ईस्ट इंडिया कंपनी अफीम किस देश में भेजती थी? तो चीन में। ईस्ट इंडिया कंपनी अफीम किस देश में भेजती थी? तो चीन में, ठीक है। सैंतीसवां प्रश्न, अलेक्जेंड्रिया किस सागर के मुहाने पर बसा हुआ था? अलेक्जेंड्रिया किस सागर के मुहाने पर बसा हुआ था? तो लाल सागर के मुहाने पर बसा था। सैंतीस का हो जाएगा बी।
अड़तीसवां प्रश्न है, भारत में आर्थिक महामंदी का सबसे बुरा प्रभाव किस वर्ग पर पड़ा? भारत में आर्थिक महामंदी का सबसे बुरा प्रभाव किस वर्ग पर पड़ा? तो इसका राइट आंसर होगा किसानों पर। भारत में आर्थिक महामंदी का सबसे बुरा प्रभाव किसानों पर पड़ा, ठीक है। उनचालीसवां प्रश्न है, धन निष्कासन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? धन निष्कासन के सिद्धांत का प्रतिपादन दादा भाई नौरोजी ने किया था। धन निष्कासन के सिद्धांत का प्रतिपादन दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। चालीसवां प्रश्न, विश्व बाजार के स्वरूप का आधार क्या था? विश्व बाजार के स्वरूप का आधार क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वस्त्र उद्योग। विश्व बाजार के स्वरूप का आधार क्या था? तो वस्त्र उद्योग। आज के बाद एक वीडियो और अपलोड होगा और इसके साथ ही आप लोगों का हिस्ट्री का जो ऑब्जेक्टिव है वो पार्ट खत्म हो जाएगा। उसके बाद किस बुक का ऑब्जेक्टिव दूं ये आप लोग बताइएगा कमेंट में, फिर उसी के आधार पर अगला बुक मैं सिलेक्ट करूंगा, ठीक है ना। इकतालीसवां प्रश्न है, भारत में केनाल कॉलोनी, भारत में केनाल कॉलोनी किस प्रांत में बनाई गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंजाब में। भारत में केनाल कॉलोनी किस प्रांत में बनाई गई? तो राइट आंसर हो जाएगा पंजाब, ठीक है। बयालीसवां प्रश्न है, वृहत उत्पादन की नीति किसने अपनाई? वृहत उत्पादन की नीति किसने बनाई? इसका सही उत्तर हो जाएगा हेनरी फोर्ड ने। वृहत उत्पादन की नीति किसने बनाई? तो हेनरी फोर्ड ने, ठीक। तैंतालीसवां प्रश्न है, क्रिस्टोफर कोलंबस आलू कहाँ से यूरोप ले गया? क्रिस्टोफर क्रिस्टोफर कोलंबस आलू कहाँ से यूरोप ले गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका से, ठीक है। चौवालीसवां प्रश्न है, किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने न्यू डील लागू की? भी भी है क्वेश्चन है। किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने न्यू डील लागू की? तो एफ डी रूजवेल्ट ने। किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने न्यू डील लागू की? तो एफ डी रूजवेल्ट ने, ठीक है। पैंतालीस पैंतालीसवां प्रश्न है, द कॉमर्स ऑफ नेशन नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कार्डलिफ, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। द कॉमर्स ऑफ नेशन नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्डलिफ। छियालीसवां प्रश्न, अमेरिका में गुलाम कहाँ से ले जाए जाते थे? अमेरिका में गुलाम कहाँ से ले जाए जाते थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अफ्रीका से। अमेरिका में गुलाम कहाँ से ले जाए जाते थे? तो राइट आंसर हो जाएगा अफ्रीका से, ठीक है। सैंतालीसवां प्रश्न, आर्थिक महामंदी का विश्व अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बेरोजगारी बढ़ा। आर्थिक महामंदी का विश्व अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा? तो बेरोजगारी बढ़ा, ठीक। अड़तालीसवां प्रश्न, कॉर्न लॉ द्वारा ब्रिटेन में किस अनाज का आयात प्रतिबंधित कर दिया गया? कॉर्न लॉ द्वारा ब्रिटेन में किस अनाज का आयात प्रतिबंधित कर दिया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा मक्का का, ठीक है।
उनचासवां प्रश्न है 1820 से 1914 के बीच विश्व व्यापार में कितने गुने की वृद्धि हो चुकी थी? तो 25 से 40 गुना, ठीक है। 1820 से 1914 के बीच विश्व व्यापार में कितने गुने की वृद्धि हो चुकी थी? तो 25 से 40 गुना, ठीक। चलिए पचासवां और अंतिम प्रश्न है, जो गिरमिटिया श्रमिक किन्हें कहा जाता था? तो गिरमिटिया मजदूर उन, उनको कहा जाता था जिन्हें अनुबंध या समझौता के अंतर्गत ले जाया जाता था। तो इस प्रकार से इस चैप्टर का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव खत्म हो गया। एक चैप्टर बचा हुआ है जिसका ऑब्जेक्टिव आपको कल मिल जाएगा। तो बने रहिए आप हमारे चैनल पर। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।